Hello guys, welcome to my channel. So आइए सीखते हैं इजी वे टू crochet को स्टार्ट कैसे करना है, बनाना कैसे स्टार्ट करना है। इसको बनाने के लिए मैंने ऐसे धागा लिया है। तो नोट बनाने के लिए देखिए, पहले एक छोटी सी नोट बनाई है मैंने, फिर उसमें से हमने धागे को निकाल देना है। और जो हम ये धागा निकाल रहे हैं, इसी को हम, इसी के बीच में से हमने crochet को ले जाना है। ये हमारी जो है एक जो हमारे नोट बनाते हैं हम crochet में स्टार्ट करते हैं, तो उसको हमने ऐसे स्टार्ट करना है। सो जो फर्स्ट हम चेन ले रहे हैं इसको हमने काउंट नहीं करना, नेक्स्ट जो चेन ले रहे हैं इसी से काउंट करना है। तो चेन बनाने के लिए आप दे सक देख सकते हैं कि हमने जो हमारा धागा है, ऊन है, उस उसमें से हमने crochet को गोल करके घुमा के जो लूप है उसमें से निकाल देना है। इसी को हम चेन स्टिच बोलते हैं। और इसी तरह से हमें जब भी कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट करना है तो इसी तरह से चेन स्टिच बना के ही स्टार्ट करना है। चेन स्टिच बनाने के बाद अब हम सीखते हैं कि सिंगल crochet जो बनाते हैं उसको हमने कैसे बनाना है। तो उसको बनाने के लिए हम क्या करेंगे, जो नेक्स्ट वाली हमारी जो हमने चेन स्टिच बनाए थे, जो नेक्स्ट वाली लूप है, चेन स्टिच है हमारा, उसके बीच में से हम अपने crochet को लेके जाएंगे और थ्रेड को जो है वापस लेके आएंगे। वैसे ही गोल घुमा के crochet को ऊन को लेके आना है। अब देख सकते हैं आप कि इसमें दो लूप्स बन रही हैं हमारे crochet में, फिर दोनों को हमने एक साथ ही जो ऊन है उससे निकाल देना है। तो ये हमारा बन गया सिंगल स्टिच। फिर से एक बार रिपीट करते हैं, नेक्स्ट लूप में से crochet को लेके जाना है, ऊन को लेके आना है, उसमें से निकालना है। हमारी टू लूप्स जो हैं वो बन जाएंगी और दोनों को एक साथ ही ऊन निकाल के अपना धागा निकाल के crochet से ये हमारी सिंगल जो स्टिच है वो बन जाएगा, सिंगल क्रोशिया बन जाएगा। सेम प्रोसेस हमें रिपीट करना होता है जितना भी आपका प्रोजेक्ट होता है उसके अकॉर्डिंग। सो अभी आप ये देख सकते हैं कि मैंने पूरी जो एक रो है कंप्लीट कर दिया है सिंगल crochet के साथ। सो इसको अब हमने जैसे हमारा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाता है तो उसकी जो है कि वो खुले ना दोबारा, उसकी नोट बांधने के लिए ऐसे हमने निकाल देना है जो हमारी ऊन आएगी उसको। इसके बाद धागे को सीजर से कट कर देना है। जो धागे एक्स्ट्रा होते हैं उनको हमने ऐसे crochet से जो पीछे वाली बैक साइड होती है ऐसे निकाल देना है, लूप्स में से निकाल देना है ताकि वो दिखाई ना दे। आइए अब हम सीखते हैं हाफ डबल crochet. सो उसके लिए भी हमें फिर से वैसे ही नोट बना के जो है हमें सिंगल स्टिच जो चेन होती है वो बना लेनी है। फिर उसके बाद हम सीखेंगे कि डबल हाफ डबल crochet जो होता है उसको कैसे बनाते हैं। सो चेन बनाने के बाद हमने क्या करना है कि पहले हम सीधे लूप में से निकाल रहे थे, अभी हमने क्या करना है, पहले थ्रेड को crochet के अराउंड घुमाना है ऐसे राउंड करके, फिर हमने लूप में से निकालना है। सो आप अभी देखेंगे कि जो हमारी क्रोशिया है इसमें थ्री लूप्स बन जाएंगी। अगर हम इन तीनों लूप्स को एक ही बार में अपना जो थ्रेड है उसको निकाल देते हैं तो ये हमारा जो है वो बन जाएगा हाफ डबल crochet.
सो अभी आप देख सकते हैं कि crochet जो है, मैंने पूरी जो रो है वो कंप्लीट करी है। तो जो लास्ट वाला है उसमें से अभी बनाते हैं हम। सेम वे से मैंने अपना प्रोजेक्ट जो है एंड करने के लिए ऐसे अपना जो थ्रेड है उसको खींचा और अपना जो भी आपकी पूरी थ्रेड है उसको निकाल देना है। सो ये हमारा हाफ डबल crochet बनकर तैयार हो गया है। सो अभी हम जो नेक्स्ट लर्न करेंगे डबल crochet लर्न करेंगे। सो उसको बनाने के लिए पहले हमने यार्न को ऐसे जो अपनी थ्रेड है उसको लूप से अपना जो क्रोशिया है ऐसे लूप बना लेनी है अपने क्रोशिए पे। फिर हमने जो हमारी नेक्स्ट वाला स्टिच है उसमें से क्रोशिए को निकालना है और फिर थ्रेड को जो है लेके आना है उस वाले स्टिच में से। ये हमारे थ्री लूप्स बन जाएँगे। अगर तीनों को एक साथ निकालेंगे तो वो बन जाएगा हाफ डबल crochet. अभी अगर हम दो को निकालते हैं फिर दो लूप बच जाएँगी, उन दोनों को निकालेंगे तो ये हमारा बन जाएगा डबल crochet. फिर से हमने ऐसे थ्रेड को crochet पे लपेटा है, नेक्स्ट वाले लूप में लेके गए हैं और ये हमारे थ्री लूप्स बन गए हैं crochet में। पहले दो को एक बार में निकाल दिया, फिर नेक्स्ट टाइम जो दो बच गया उनको निकाला है, तो ये हमारा बन जाएगा हाफ सॉरी डबल crochet. तो इसी तरह से हम जो लाइन है उसको कंप्लीट कर सकते हैं।
सो, अभी आप देख सकते हैं कि मैंने डबल crochet वाली पूरी लाइन कंप्लीट करी है। सो, अगर हमें इसको नेक्स्ट लाइन में जाना है तो उसके लिए हमें टू सिंगल स्टिच लेके टू जैसे हम चेन स्टिच बना रहे थे वैसे बना के हमने इसको उल्टा कर लेना है। और उल्टा करने के बाद नेक्स्ट जैसे हमने पहले बनाए थे डबल crochet वैसे ही बनाएंगे, लूप बना के crochet पे। फिर से जो थ्रेड है उसको हम स्टिच में से निकालेंगे। स्टिच में से निकाल के देखिए फिर से थ्री लूप्स बन गई हैं, तो इनको दो दो करके निकाल देंगे। पहले दो को निकाला, फिर से नेक्स्ट दो को निकाला, तो ये हमारा डबल crochet बन जाएगा। इसी तरह से हम लाइन कंटिन्यू करेंगे और लास्ट में जाके हम टू जो सिंगल स्टिच लेके हम जो अपना प्रोजेक्ट है उसको उल्टा कर देंगे। फिर हमारा एक साइड हमारी सीधी साइड चलेगी, एक सा, एक साइड हमारी उल्टी साइड चलेगी। सो आइए अब हम सीखते हैं ट्रिपल crochet. पहले हमने सिंगल सीखा, फिर हाफ डबल crochet, फिर डबल crochet. अब सीखते हैं हम ट्रिपल crochet कैसे बनाते हैं। तो उसको बनाने के लिए पहले हम जो अपना crochet है उस पर एक लूप बना रहे थे ऐसे घुमा के। अब हम दो बार इसको घुमाएंगे थ्रेड के अराउंड और दो लूप हमारी थ्री लूप्स बन जाएंगी। फिर हम उसके बाद जो नेक्स्ट हमारी स्टिच है उसमें से निकालेंगे तो हमारे पास टोटल फोर लूप्स आ जाएंगी crochet में। तो अब हम इनको दो दो करके ही निकाल देंगे। पहले दो को निकाला, फिर से अगेन दो को निकाल देंगे और उसके बाद हम फिर से दो को निकाल देंगे। तो ये हमारा जो बन जाएगा ट्रिपल crochet बन जाएगा। इसी तरह से हम आगे जो है नेक्स्ट बना सकते हैं। पहले दो बार घुमाया crochet को, फिर लूप जो हमारी स्टिच है उसमें से लेके गए हैं तो फोर लूप्स बन गई हैं। तो फिर से हम इनको दो दो करके जो है वो निकाल देंगे तो हमारा ट्रिपल crochet बन जाएगा।
So guys I hope कि आप लोगों को ये इजी वे लगा होगा crochet को जो है स्टार्टिंग कैसे करनी है वो बनाने के लिए। अगर आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो कमेंट करिएगा प्लीज़। अगर आपको कुछ भी इम्प्रूवमेंट करना का लगे तो तो भी कमेंट करिएगा। Thank you so much. If you like then please subscribe my channel.